Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website GK Lucent में आपका स्वागत है दोस्तों। ज्योग्राफी दोस्तों, सौरमंडल में सूर्य सूर्य सन सौरमंडल का प्रधान है और यह हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला के केंद्र से लगभग तीस हज़ार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है। यह दुग्ध मेखला मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर 250 किलोमीटर से गति की परिक्रमा कर रहा है। इसका परिक्रमण काल दुग्ध मेला के केंद्र के चारों ओर एक बार घूमने में लगा समय 25 करोड़ यानी 250 मिलियन वर्ष है, जिसे ब्रह्मांड वर्ष में कॉस्मॉस ईयर कहते हैं। सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। इसका मध्य में भाग 25 दिनों में व ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक घूर्णन करता है। सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें हाइड्रोजन 71 परसेंट, हीलियम 26.5 परसेंट एवं अन्य तत्व 2.5 परसेंट होता है। सूर्य का केंद्रीय भाग क्रोड यानी कोर कहलाता है, जिसका ताप एक दशमलव पाँच गुणे दस की घात सात डिग्री सेल्सियस होता है तथा सूर्य के बाहरी सतह का तापमान लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस है। हैंस बेथ हैंस बेथ ने बताया कि दस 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 की पावर सात डिग्री सेल्सियस ताप पर सूर्य के केंद्र के चारों पर चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करता है। अर्थात सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय संलयन होता है, जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य का दीप्तमान सतह प्रकाश मंडल यानी फोटोस्फीयर कहते हैं। प्रकाश मंडल के किनारे प्रकाशमान नहीं होते क्योंकि सूर्य का वायुमंडल प्रकाश का अवशोषण कर लेता है। इसे वर्णमंडल यानी क्रोमोस्फीयर कहते हैं। यह लाल रंग का होता है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट यानी कोरोना कहते हैं। यह सूर्य का बाहरतम परत है। यह सूर्य किरीट एक्सरे उत्सर्जित करता है, जिसे इसे सूर्य का मुकुट कहा जाता है। पण पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य किरीट से प्रकाश की प्राप्ति होती है। सूर्य की उम्र पाँच बिलियन वर्ष है। भविष्य में सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय दस की पावर ग्यारह वर्ष है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकंड का समय लगता है। सौर ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर ऑरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुव पर ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं।
ब्रह्मांड के बारे में हमारा बदलता दृष्टिकोण। प्रारंभ में पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र माना जाता था, जिसकी परिक्रमा सभी आकाशीय पिंड यानी सेलेस्टियल बॉडीज़ विभिन्न कक्षाओं ऑर्बिट में करते थे। इसे भूकेंद्रीय सिद्धांत या जियोसेंट्रिक जियोसेंट्रिक थ्योरी कहा जा गया। इसका प्रतिपादन मिश्र यूनानी खगोल शास्त्री क्लाडियल टॉलसी ने चौदह एक सौ चालीस ईस्वी में किया था। इसके बाद पोलैंड के खगोल शास्त्री निकोलस कॉपरनिकस चौदह सौ तिहत्तर से पंद्रह सौ तिरालीस ईस्वी में ने यह दर्शाया कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र पर है तथा ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। अतः सूर्य विश्व का या ब्रह्मांड का केंद्र बन गया। इसे सूर्य केंद्रीय सिद्धांत यानी हेलोसेंट्रिक थ्योरी कहा गया। सोलहवीं शताब्दी में टाइको के सहायक जोहानस केपलर पंद्रह सौ इकहत्तर से सोलह सौ तीस ने ग्रहीय कक्षाओं के नियमों की खोज की, परंतु इसमें भी सूर्य को ब्रह्मांड का केंद्र माना गया। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में जाकर हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला की तस्वीर स्पष्ट हुई। सूर्य को इस मंदाकिनी के एक सिरे पर अवस्थित पाया गया। इस प्रकार सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र पर होने का गौरव समाप्त हो गया। नोट, केपलर ने सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र एक मार्ग दीर्घ वृत्ताकार है। सूर्य के धब्बे चलते हुए गैसों के खोल का तापमान आसपास के तापमान से 1500 डिग्री सेल्सियस कम होता है। सूर्य के धब्बों का एक पूरा चक्र 22 वर्षों का होता है। पहले 11 वर्ष तक यह धब्बा बढ़ता है और 11 वर्ष के बाद यह धब्बा घटता है। जब सूर्य की सतह पर धब्बा दिखाई पड़ता है तो उस समय पृथ्वी पर चुंबकीय झंझावात यानी मैग्नेटिक स्टॉर्म उत्पन्न होते हैं। इससे चुंबकीय सुई की दिशा बदल जाती है एवं रेडियो, टेलीविज़न, बिजली चलित मशीनें आदि में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती है। सूर्य का व्यास तेरह लाख बानवे हज़ार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग 110 गुना है। सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है और प्रकाश का सूर्य ताप का दो अरबवा भाग मिलता है। नोट, मध्यरात्रि सूर्य का अर्थ है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। मध्यरात्रि में सूर्य आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई पड़ता है। सौर मंडल के पिंड। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय शास्त्रीय संघ इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन आईएयू का प्राग सम्मेलन 2006 के अनुसार सौर मंडल में मौजूद पिंडों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में बांटा गया। परंपरागत ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण। बौने ग्रह प्लूटो, चिरान, सेरस 2003 यूबी 313।
लघु सौरमंडलीय पिंड, धूमकेतु, उपग्रह एवं अन्य छोटे खगोलीय पिंड। ग्रह। ग्रह वे खगोलीय पिंड हैं जो निम्न शर्तों को पूरा करते हों। जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता हो, उसमें पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण बल हो जिससे वह बल स्वरूप ग्रहण कर सके, उसके आसपास का क्षेत्र साफ हो यानी उसके आसपास के अन्य खगोलीय पिंडों की भीड़भाड़ ना हो। ग्रहों का उपकृत परिभाषा आई एन यू की प्राग सम्मेलन अगस्त 2006 ईस्वी में तय की गई। ग्रह इस परिभाषा के आधार पर यम प्लूटो का को ग्रह के श्रेणी में निकाल कर दिया गया। फलस्वरूप परंपरागत ग्रहों की संख्या नौ से घटकर आठ रह गई। यम को बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया। ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया, पार्थिव या आंतरिक ग्रह टेस्टोरियल या इनर प्लेट प्लेनेट। बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल को पार्थिव ग्रह कहा जाता है क्योंकि वे ये पृथ्वी के सदृश होते हैं। बृहस्पति या बाह्य ग्रह जोविना या आउटर प्लेनेट बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण को बृहस्पति ग्रह कहा जाता है। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम घटते क्रम में बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध अर्थात सबसे बड़ा बृहस्पति एवं सबसे छोटा ग्रह बुध है। घनत्व के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में शनि, अरुण, बृहस्पति, नेपच्यून, मंगल एवं शुक्र। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण यानी ब्रैकेट में यूरेनस एवं वरुण यानी नेपच्यून यानी सूर्य के सबसे निकट का ग्रह बुध है एवं सबसे दूर स्थित ग्रह वरुण है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बुध, मंगल, शुक्र, पृथ्वी, अरुण, वरुण, शनि एवं बृहस्पति यानी न्यूनतम द्रव्यमान वाला ग्रह बुध है एवं सबसे अधिकतम द्रव्यमान वाला ग्रह बृहस्पति है। परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण। परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, मंगल, बुध एवं शुक्र। अपने अक्ष पर झुकाव के आधार पर ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में शुक्र, बृहस्पति, बुध, पृथ्वी, मंगल, शनि, वरुण एवं अरुण। शुक्र एवं अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन एवं परिक्रमण की दिशा एक ही है। शुक्र एवं अरुण के घूर्णन की दिशा पूर्व में पश्चिम यानी क्लॉकवाइज है, जबकि अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन की दिशा पश्चिम से पूर्व यानी एंटी क्लॉकवाइज है। बुध मरकरी यह सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है जो सूर्य से सूर्य निकलने के दो घंटे पहले दिखाई पड़ता है।
यह सबसे छोटा हल्का ग्रह है। इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। इसका सबसे विशिष्ट गुण है इसके चुंबकीय क्षेत्र का होना। यह सूर्य की परिक्रमा कर सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी करता है, अर्थात यह सौरमंडल का सर्वाधिक कक्षीय गति वाला ग्रह है। यहाँ दिन अति गर्म व रातें बर्फीली होती हैं। इसका तापांतर सभी ग्रहों में सबसे अधिक सौ छः सौ डिग्री सेल्सियस है। इसका तापमान रात में एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस व दिन में चार सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस हो जाता है। शुक्र यानी वीनस यह पृथ्वी का सबसे निकटतम, सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है। यह साँझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है, क्योंकि यह शाम में पश्चिम दिशा में तथा सुबह पूर्व दिशा में आकाश में दिखाई पड़ता है। यह अन्य ग्रहों के विपरीत दक्षिणावर्त यानी क्लॉकवाइज चक्रण करता है। यह पृथ्वी के भगिनी ग्रह कहते हैं। यह घनत्व, आकार एवं विकास व्यास के में समान पृथ्वी के समान है। इसमें कोई इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। बृहस्पति यानी जुपिटर यह सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसे अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में 10 घंटा यानी सबसे कम और सूर्य की परिक्रमा करने में 12 वर्ष लगते हैं। बृहस्पति का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का लगभग एक हज़ारवां भाग है। इसका सबसे इसके उपग्रह गैनीमीड यानी पीले रंग का सभी उपग्रहों में सबसे बड़ा है। मंगल यानी मार्स, इसे लाल ग्रह या रेड प्लेनेट कहा जाता है। इसका रंग लाल आयरन ऑक्साइड के कारण है। यहाँ पृथ्वी के समान दो ध्रुव हैं तथा इसका कक्षातली 25 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है, जिसके कारण यह पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है। इसके दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान है। यह अपनी धुरी पर 24 घंटे में एक बार चक्कर लगाता है। इसके दो उपग्रह हैं, फोबस और डीमोस। सूर्य की परिक्रमा करने में छः सौ सत्तासी दिन लगते हैं। सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी एवं सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया है, जो माउंट एवरेस्ट से तीन गुना अधिक ऊंचा है, इसी ग्रह पर स्थित है। नोट: मार्स ओडिसी नामक कृत्रिम उपग्रह से मंगल पर बर्फ छत्रकों और हिमशिशित जल की उपस्थिति की सूचना मिली। इसलिए पृथ्वी के अलावा यह एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन की संभावना व्यक्त की जाती है। 6 अगस्त दो सौ बारह में नासा का मार्स क्यूरियोसिटी रोवर नामक अंतरिक्ष यान मंगल ग्रह पर गेल क्रेटर नामक स्थान पर पहुंचा। यह मंगल पर जीवन की संभावना तथा उनके वातावरण का अध्ययन कर रहा है।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो ने अपना मंगलयान यानी Mars orbit mission M O M पाँच नवंबर दो हज़ार तेरह को श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ध्रुवीय अंतर्राज्यीय अंतरिक्ष प्रक्षेपण यान यानी P S L V C twenty five से प्रक्षेपित किया है। यह भारत का पहला अंतर अंतर्ग्रहीय अभियान है। इसरो सोवियत संघ सोवियत अंतरिक्ष कार्यक्रम नासा एवं यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी के बाद चौथी अंतरिक्ष एजेंसी है जिसने मंगल ग्रह पर अपना अंतरिक्ष यान भेजा। शनि यानी सैटर्न यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसकी विशेषता है इसके तल के चारों ओर विलय का होना यानी मोटी प्रकाश की वाली कुंडली। विलय की संख्या सात है। यह आकाश में पीले तारे के समान दिखाई पड़ता है। इसका घनत्व सभी ग्रहों एवं जल से भी कम है, यानी इसे जल में रखने पर तैरने लगेगा। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। यह आकार में बुध के बराबर है। टाइटन की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में डेनमार्क के खगोलशास्त्री क्रिश्चियन हाइजन हाइजोन ने की। यह एकमात्र ऐसा उपग्रह है जिसका पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल है। फोबे नामक शनि का उपग्रह इसकी कक्षा में घूमने की विपरीत दिशा में परिक्रमण करता है। अरुण यानी यूरेनस यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका तापमान लगभग 215 डिग्री सेल्सियस है। इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में विलियम हर्शल के द्वारा की गई। इसके चारों ओर नौ वलयों में पांच वलयों का नाम अल्फा, बीटा, गामा एवं डेल्टा एवं इप्सिलॉन है। यह अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर यानी दक्षिणावर्त घूमता है, जबकि अन्य ग्रह पश्चिम से पूर्व की ओर वामावर्त घूमते हैं। यह सूर्योदय में पश्चिम की ओर और सूर्यास्त में पूर्व की ओर होता है। इसके सभी उपग्रह भी पृथ्वी के विपरीत दिशा में परिक्रमण करते हैं। यह अपनी धुरी पर सौर की ओर से इतना झुका है कि वह लेटा हुआ सा दिखलाई पड़ता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है। इसका सबसे बड़ा उपग्रह टाइटोनिया है। वरुण नेपट्यून इसकी खोज अठारह सौ ईस्वी में जर्मन खगोलज्ञ जॉन गाले ने की। नई खगोलीय व्यवस्था में यह सूर्य का सबसे दूर स्थित ग्रह है। यह हरे रंग का ग्रह है, यानी यह हरे रंग के प्रकाश का उत्सर्जित करता है। इसके चारों ओर अति शीतल मीथेन का बादल छाया हुआ है। इसके उपग्रहों में टाइटन ट्राइटन प्रमुख है। Thanks for watching and sharing.